सिर्मोर जिला मुख्याले नाहन में आज युवा कॉंग्रेस के कार्यकरताओं ने कॉंग्रेस के छे बाकी विधायकों और भाजपानेताओं के पुतले फुके इस दोरान युवा कॉंग्रेस के कार्यकरताओं ने बाकी विधायकों और भाजपानेताओं के खिलाफ भी जमक करके यूट कॉंग्रेस नहान बंदल की तरफ से जो इनों ने कांग्रेस के जो गदढर विदायक जिन्हों की को आपको कांगर्स पार्टी का नाम दूवाने का कारिय किया है और एक तरिके से जो हिमाच्रा परदेश में जनता ने कांगर्स पार्टी को पूर्ण बहुमत से जो है विजय हसिल करवाई थी उसमें सरमनाक कारिय करने का जो कारिय किया है इन छे विदायकों ने इनके खिलाफ आज युवाओं के मन में बहुत ही रोश है और इसको लेकर यहां पर आज पुतला जलाए गया केंदर सरकार यह जंता पूरी भली बां किया था युवाओं पूरी त्रीके से बेरोजगार होते जा रहे हैं और केंदर सरकार के उपर कोई भी जूruit इनके भी पुतले जराए गए हैं सरकार चे विदान सभा शीटों पर भी जनता ने जो है पहले भी माचल प्रदेश में कॉंग्रेस को बहुमत दिया है और पिछली बार तो 40 शीटें कॉंग्रेस के पास थी आने वाले समय में ये निर्दलिय विधायकों ने जो इस्तीफा द नहीं है और जिस प्रकार से इन विधायकों ने जो कंग्रेस पार्टी को गिराने का कारिया किया है उससे जनता बली बांती परिशित है और निश्चित रूप से जून के महिने में जो सरकार है वो 40 से 43 शिटों पे जो है विजए हासिल करने वाली है सुकु जीने ऑपियस क महिलाओं को देने का वादा किया है लेकिन बात पास सरकार हर तरीके से उनको गिराना चाती है जो अपने माने में अपने सुक्विंदर सुक्विंदर जो भी हम अप्लाई करी है हर चीज जनता के हित के लिए विजए भी चाती है कि किसी ना किसी तरीके से कांगरी की सरकार गिरे और हम OPSP बंद करें और 15 सुन महिलाओं के लिए हम देर चाहिए वो भी हम स्किम बंद करें इन्होंने आज तक एक भी काम जनता के हित्में नहीं करा है यूवा बेरोजगार है आज यूवा के पास कोई धंदा काम करें नहीं बचा है कोरोना काल से लेके आज तक देख ही है नाहन से कैमरामैन युगमार्क टीवी